नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ज़बरदस्त स्टॉक बताने वाला हूँ। चार ऐसे स्टॉक बताने वाला हूँ जो कि डेट फ्री हैं, करोड़ों के मालिक जी जी हाँ, करोड़ों के मालिक की पसंद है ये। मात्र चार हज़ार रुपये से अगर शुरुआत करते हैं आप लोग तो करोड़पति आप लोग यहाँ पे आसानी से बन सकते हैं। इवन Multibagger रिटर्न्स इन चारों स्टॉक्स ने दिए हैं। IT industry से रिलेटेड है सॉफ्टवेयर स्टॉक। अब कोई ज़रूरी नहीं है कि चारों के चारों खरीदने, एक खरीद सकते हैं, दो खरीद सकते हैं, ये कोई भी ना खरीदिए। ये फ़ोटो आप लोगों को अगर शेयर मार्केट में आप लोग पुराने तो इनको जानते होंगे, सुदीप बंदोपाध्याय जी हैं ये, इंडी ट्रेड कैपिटल के ग्रुप चेयरमैन है, इसीलिए मैंने कहा यहाँ पे करोड़ों के मालिक की पसंद है ये चार शेयर। लेटेस्ट इंटरव्यू में इन्होंने चार शेयर बताए थे, चारों शेयर को समराइज़ करूँगा एक ही वीडियो में, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात कहना चाहूँगा, Zerodha और Angel Broking दोनों के जो लिंक है ना डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, दोनों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें, एंजॉय करें दोनों की सर्विसेज। अगर आप लोग यहाँ पे इंट्राडे करते हैं तो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ पर ऑर्डर चार्ज किए जाते हैं, और अगर आप लोग यहाँ पे क्या करते हैं, डिलीवरी बेस्ड ट्रांजैक्शन करते हैं तो कोई भी चार्ज आप लोगों से नहीं लिया जाता है, कोई भी चार्ज आप लोगों से नहीं लिया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें। चार शेयर है यहाँ पे, खासियत आप लोगों को बता देता हूँ चारों शेयर की। दो शेयर यहाँ पे मिड कैप कैटेगरी से हैं, इवन एक शेयर तो स्मॉल कैप कैटेगरी से है, एक मिड से है और दो है लार्ज कैप कैटेगरी से। छोटे छोटे ये शेयर ज़बरदस्त शेयर काम करने वाले, लेकिन इनका जो रिटर्न्स प्रोफाइल आप लोगों को दिखाऊंगा आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। डेट फ्री ये portfolio. तो देख लीजिए पहला share Intellect Design Arena Limited. जी हाँ दोस्तों, ये देख लीजिए इसका लोगो है यहाँ पे। दो सौ चौरानवे रुपये का करीब का ये शेयर चल रहा है। एक शेयर इसका लिया जाए तो कितने का पड़ेगा, दो सौ चौरानवे रुपये का पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पाँच सालों का इनका चार्ट देखेंगे तो पाँच सालों का चार्ट भी लगभग इनका पैरेलल दिखाई दे रहा है कि जैसे कि मैंने कहा कि कंपनी ये छोटी है, धीरे धीरे बड़ी बनती चली जा रही है। उनकी पहली पसंद है यहाँ पे इस कैटेगरी में। तो Intellect Design Arena has a comprehensive portfolio of products across global consumer banking, central banking, risk and treasury management, global transaction banking. तो ये सारी की सारी चीज़ें और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट ये करते हैं। तो कंपनी का नाम नोट कर लीजिएगा और मुझे पता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस कंपनी का नाम आप लोगों ने पहले सुना था या नहीं सुना था, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इंटेलेक्ट डिज़ाइन अरीना लिमिटेड। तो इंटेलेक्ट अरीना डिज़ाइन लिमिटेड का यहाँ पे देखेंगे मार्केट कैप तो तीन हज़ार नौ सौ तेईस करोड़ का, इसीलिए मैंने कहा था स्मॉल कैप कैटेगरी में, छोटी कैटेगरी में जहाँ पे कि अभी पोटेंशियल हो ऊपर जाने का, इन्फोसिस एच सी एल जितना बनने का यहाँ पे अभी चांस हो TCS जितना बनने का दम हो इनके अंदर, वो कंपनियां आप लोगों को मैं छोटी-छोटी बता रहा हूँ। यहाँ पे स्टॉक का पी भी अच्छा है 29 का। साथ ही साथ अगर हम लोग बात कर लेते हैं स्टॉक के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की, तो that is one decimal two nine percentage, return on capital employed three decimal one four percentage का। तो साथ ही साथ कंपनी को जैसे मैंने कहा था कि डेट फ्री कंपनी है, लेकिन आप लोग कहेंगे कि तो यहाँ तो 75 करोड़ रुपए का डेट दिखाई दे रहा है हमें। तो डेट अगर देखेंगे आप लोग तो साथ ही साथ कैश इक्विवेलेंट भी देखने चाहिए। कैश इक्विवेलेंट 116 करोड़ रुपए के हैं कंपनी के पास, और इसीलिए मैंने कहा कंपनी क्या है, ऑलमोस्ट डेट फ्री है और Debt Free Portfolio आप लोगों को यहाँ पे बताया जा रहा है। चारों के चारों IT industry के शेयर हैं। ये पहला शेयर है इंटेलेक्ट डिज़ाइन अरीना लिमिटेड। तो चलिए आगे बढ़ेंगे। दूसरा शेयर इस कैटेगरी में एम्फेसिस लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, एम्फेसिस का नाम भी आप लोगों ने अच्छा खासा सुना होगा। तो यहाँ पे एम्फेसिस भी काफ़ी अच्छा रिटर्न्स दे चुका है। करता क्या है, सेम अगेन IT industry से रिलेटेड है, सॉफ्टवेयर का डेवलपमेंट करता है। देख लीजिए, applies next generation technology to help enterprises transform business globally. तो मतलब दुनिया में जितने भी Business बन रहे हैं उनको हेल्प करना, किस तरह का उनको प्रोवाइड करना services, technology based services provide करना। तो यहाँ देखेंगे तो 25,000 करोड़ रुपए के आसपास का मार्केट कैप बन के आ रहा है इनका। इस कैटेगरी में इनकी पसंद है एम्फेसिस सुदीप बंदोपाध्याय जी की। वहीं करंट प्राइस देखेंगे तो 1373 का चल रहा है। स्टॉक का पी, स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो काफ़ी चीप वैल्यूएशन पे मिल रहा है, बहुत सस्ता ये शेयर मिल रहा है। और मैंने मात्र 4000 रुपये से करोड़पति क्यों कहा है वो भी मैं बताऊंगा आपको। चारों कंपनियों के एक एक शेयर ले लिए ना, इंटू वन कर दीजिए। जैसे कि यहाँ पे एक ले लीजिए एम्फेसिस का, दो कंपनियाँ जो बताने वाला उनका एक एक ले लीजिए, और जो एक कंपनी बता दी है उसका एक ले लीजिए। तो इस तरह से चार शेयर बन जाएंगे 4000 रुपये के। ज़बरदस्त आप लोगों की Investment हो जाएगी। आर ओ सी 26% का, आर ओ ई 21% का है। और ख़ासकर यहाँ पे dividend yield देख लीजिए आप लोग, टू डेसिमल फाइव फाइव परसेंटेज की dividend yield है। इसको मैं एक high dividend yield वाला शेयर कहूँगा, high dividend yield कहूँगा बिल्कुल, क्योंकि ज़बरदस्त dividend yield ये शेयर यहाँ पे दे रहा है। वहीं बात करेंगे डेट की तो 571 करोड़ का डेट है, कैश इक्विवेलेंट दुगने पे है 1126 करोड़ के, और Double हो गए अपने डेट से Double इसके पास कैश इक्विवेलेंट है। और इसीलिए मैंने कहा ये Debt Free Portfolio, क्योंकि कई लोगों को पसंद है कि हमें डेट फ्री शेयर चाहिए, जिनका Debt 0 हो वो शेयर हमें दिखाइए। यहाँ पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 5 साल का 20%, रिटर्न ऑन इक्विटी 5 साल का 16% का है। अभी देखेंगे एक साल का इसका, 5 सालों का पहले प्राइस एक्शन देख लेते हैं। 5 सालों में शेयरहोल्डर के पैसों को ऑलमोस्ट 3 टाइम्स कर दिया है, 300%। कैसे देख लीजिए, अभी कितना चल रहा है, तेरह सौ सड़सठ रुपये पे चल रहा है, 500 रुपये के आसपास चल रहा था, ऑलमोस्ट 300% के रिटर्न ये कंपनी दे चुकी है। एम्फेसिस लॉन्ग टर्म का चार्ट देखेंगे तो किसी टाइम पे पैनी शेयर हुआ करता था, ये देख लीजिए पैनी शेयर से एक Multibagger ये शेयर अभी तक बन चुका है। तो दो शेयर आप लोगों को मैंने बताया, अब दो शेयर बताऊंगा लार्ज कैप कैटेगरी में। उनमें से पहला है HCL Technologies Limited. जी हाँ दोस्तों, HCL Technologies Limited.
तो H C L technologies limited करता क्या है? Again business of computer programming, consultancy and related activities. बहुत बड़ी कंपनी है ये। In terms of market cap अगर देखा जाए इसको तो फोर्थ नंबर का IT stock है ये इंडिया में। आफ्टर कौन कौन से इससे पहले आते हैं? TCS, Infosys, Wipro और उसके बाद फोर्थ नंबर पे आ जाता है कौन सा? HCL technologies. जी हाँ दोस्तों, HCL technologies. तो यहाँ पे करंट मार्केट प्राइस देखेंगे तो आठ सौ इक्यानवे रुपये का चल रहा है। Dividend yield zero decimal seven nine percentage की। लेकिन बात करेंगे स्टॉक के प्राइस टू अर्निंग रेशियो की तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो यहाँ पे ज़बरदस्त दिखाई दे रहा है। 19 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो बहुत सस्ता है। लेकिन आरओसी देख लीजिए बहुत हाई यहाँ पे 27% का, रिटर्न ऑन इक्विटी 23% का। वहीं बात कर लेंगे हम लोग पाँच सालों के रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की तो 30% का और पाँच सालों का रिटर्न ऑन इक्विटी 25% का है। हाई प्रमोटर शेयर होल्डिंग वाला शेयर है, 60% की प्रमोटर होल्डिंग है यहाँ पे। और अगेन Debt Free Stocks वो कैसे देख लीजिए, डेट है 5,466 करोड़ का और कैश इक्विवेलेंट 5,328 करोड़ के। और इन टर्म्स ऑफ अगर देखेंगे इसके मार्केट कैप के हिसाब से दो लाख इकतालीस हज़ार छः सौ तिरानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। उससे के नज़रिए से अगर हम उससे कंपेयर करें तो डेट कुछ भी नहीं है। तो HCL Tech के कुछ हम लोग यहाँ पे प्रोज देख लेते हैं। डेट फ्री है, तीन सालों का आरओई का रिकॉर्ड देख लीजिए आप लोग, 24% का एवरेज बन के आ रहा है। डिविडेंड पे आउट रेशियो 18% का है और कंपनी की सेल्स ग्रोथ 19% की है पिछले 10 सालों में। तो कंपनी हर पैरामीटर पे अच्छा काम करती चली जा रही है। HCL technologies का लोगो देख लीजिए, 890 पाँच सालों में ऑलमोस्ट Double कर दिया अपने शेयरहोल्डर के पैसों को। लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो सेम, ये कभी किसी टाइम पे पैनी शेयर हुआ करता था और आज की डेट में कितनी। और ये जो चार्ट है ना, ये HCL का जो चार्ट बना हुआ है यहाँ पे, ये सबसे ज़्यादा पसंद है मुझे। वो क्यों? जो भी चार्ट ऐसे अपर डायरेक्शन में जा रहा हो ना, उसको चूज़ कीजिए, उसको चूज़ किया। इसीलिए मैं कह रहा हूँ चार शेयर बता रहा हूँ, कोई ज़रूरी नहीं है कि खरीदने, आपकी मर्जी है, किसी को खरीदो किसी को नहीं खरीदो, एक भी खरीद सकते हैं, जो भी अच्छा लगे। हमारा काम है आप लोगों तक नई नई इन्फॉर्मेशन पहुँचाते रहना। नेक्स्ट शेयर और लास्ट शेयर इस कैटेगरी में जो उन्होंने चूज़ किया है सुदीप बंदोपाध्याय जी ने, इन्फोसिस। भैया लंबी चौड़ी कहानी इन्फोसिस की सभी लोग जानते हैं। In terms of market capitalisation देखा जाए अगर IT industry में तो दो नंबर पे आता है आफ्टर TCS, आफ्टर TCS तो लीडर बनने के लिए तैयार खड़ा है ये एकदम। लेकिन TCS भी बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, ऐसा नहीं है कि TCS ज़बरदस्त कंपनी नहीं है, लेकिन सुदीप बंदोपाध्याय जी को लगता है कि यहाँ पे अच्छा खासा पोटेंशियल है और पैसे कमाने का। तो शेयर का नाम है इन्फोसिस। मुझे पता है आप लोगों को ये भूलना तो नहीं चाहिए। यहाँ पे देखेंगे मार्केट प्राइस चल रहा है इसका ग्यारह सौ नब्बे रुपये का और मार्केट कैप तो देख लीजिए पाँच लाख छः हज़ार आठ सौ छः करोड़ रुपए का यहाँ पे मार्केट कैप बन के आ रहा है। Dividend yield भी अच्छी खासी है, one decimal four seven percentage की, R O C thirty two percentage, R O E twenty five percentage और डेट फ्री कैश इक्विवेलेंट बाईस हज़ार करोड़ रुपए के और डेट देखेंगे तो चार हज़ार सात सौ पंद्रह करोड़ का। तो डेट फ्री कंपनी है, चारों की चारों कंपनियां मैंने आप लोगों को बताई डेट फ्री है। यहाँ पे ज़बरदस्त पैसा यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड पाँच सालों का एवरेज इकतीस प्रतिशत, रिटर्न ऑन इक्विटी पाँच सालों का एवरेज ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का। तो कंपनी जो है ना धीरे धीरे अच्छा काम करती चली जा रही है। और इन्फोसिस के बारे में तो ज़्यादा तारीफ़ क्या करूं, सभी लोग इन्फोसिस के बारे में जानते हैं कि कितना पैसा इसने बनाया। अगेन देख लीजिए, पाँच सालों में अपने शेयर होल्डर के पैसों को इसने क्या कर दिया है, Double कर दिया है। ग्यारह सौ छियासी के लेवल पे पहुंच चुका है, पाँच सौ बावन का लेवल था दो हज़ार सोलह में। और बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे <clears throat> ऑल टाइम के चार्ट की। तो ऑल टाइम का चार्ट आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है इन्फोसिस का। अगेन एच सी एल जिस तरह का चार्ट बनाता हुआ दिखाई दे रहा था उसी तरह का चार्ट इन्फोसिस का भी है। बहुत दिग्गज कंपनी है ये IT industry के। तो चार स्टॉक आप लोगों को बताने थे, चारों चीज़ें यहाँ पे बताई, उसके फंडामेंटल्स भी बताए। हाँ, जो सबसे छोटा शेयर है इंटेलेक्ट अरीना, डिज़ाइन अरीना, वो क्या है, छोटा शेयर है, वहाँ पर रिस्क भी बना रहता है। लेकिन रिस्क और रिवार्ड रेशियो आप लोगों को खुद चेक करना है, अपना कितना रिस्क आप लोग ले सकते हैं नहीं ले सकते वो खुद चेक करनी है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुँचते रहेंगे। और मैंने क्यों कहा था कि चार हज़ार रुपये से करोड़पति बन सकते हैं, सभी के एक एक शेयर लेंगे ना तो लगभग सैंतीस सौ रुपये से लेकर अड़तीस सौ रुपये में आप लोगों को चार शेयर मिल जाएंगे चारों कंपनियों के। तो चार हज़ार रुपये के लगभग में चार शेयर आ जाएंगे। High dividend yield भी मिल जाएगा यहाँ पे। साथ ही साथ आप लोगों को क्या मिल जाएगा, small cap, mid cap, large cap सारे मिल जाएंगे। हाँ, लेकिन एक चीज़ क्या होगी कि सारे के सारे शेयर जो रहेंगे IT industry से रिलेटेड ही रहेंगे। अब आप लोग चूज़ भी कर सकते हैं इसमें एक दो तीन कोई भी स्टॉक को आप लोग आसानी से यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।